ऑनलाइन क्लास में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। काफ़ी समय बाद ऑफलाइन क्लासेस के बाद ऑनलाइन क्लासेस शुरू होने जा रही है। आज हम लोग genetically modified crops की बात करेंगे। वैसे ये टॉपिक हम क्लासरूम में डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन आप लोगों के रिवीजन के लिए ये टॉपिक मैं फिर से ऑनलाइन क्लास में डिस्कस करने जा रही हूँ कि जेनेटिक इंजीनियरिंग रूप से जो फसलें मॉडिफाइड की गई है उन फसलों को कैसे बनाया गया है, उनकी क्वालिटी जो है वो क्या होती है, उनका इम्पैक्ट क्या हो रहा है, इन सब की बातें वन बाय वन हम इन वीडियो क्लासेस में करेंगे। सबसे पहले GM crops होती क्या है? GM मतलब genetic modified crop, आनुवंशिकी रूप से रूपांतरित फसलें। आनुवंशिकी रूप से रूपांतरित फसलों का मतलब होता है ऐसी फसलें जो जेनेटिकली इंजीनियरिंग से मॉडिफाइड करके बनाई गई है, जिसमें किसी बाहरी जीन को स्थानांतरित किया गया है, जिसमें कोई प्लांट डीएनए है, इस प्लांट डीएनए में बाहर का जीन डाला गया है। ये प्लांट डीएनए है और इस प्लांट डीएनए में बाहर के जीन को स्थानांतरित करने से उसका जो मूल डीएनए है वो क्या हो जाता है, रूपांतरित हो जाता है। इस कारण हम इसको genetically modified कहते हैं। चूँकि फॉरेन जो जीन हम डालेंगे ये हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट होता है, जीन ऑफ जो होगा वो फॉरेन जीन या जीन ऑफ इंटरेस्ट होगा, हमारी पसंद का जीन होता है। मान लो कि कोई जीन हम डाल रहे हैं, वो जीन उत्पादन अधिक दे सकता है, वो पेस्ट रेजिस्टेंस हो सकता है, वो डिजीज़ रेजिस्टेंस हो सकता है, वो ड्रॉट टॉलरेंट हो सकता है। तो वो जीन कौन सा है जो आप डाल रहे हैं वो उसके नेचर पर डिपेंड करता है। क्योंकि इन जीनों के स्थानांतरण से मुख्य जो गुणसूत्र होता है पादपों का, उसमें नए जीन का समावेश हो जाने के कारण इसको genetically modified crops कहेंगे। Genetically modified crops को हम जेनेटिकली इंजीनियर्ड क्रॉप या ट्रांसजेनिक या फिर बायोटेक क्रॉप्स के नाम से भी जानते हैं। जेनेटिक क्रॉप का हिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट है, कई कॉम्पिटिटिव एग्जामों में प्रश्न पूछते हैं, यूनिवर्सिटी एग्जाम में भी पूछा जाता है। फर्स्ट genetically modified crop जो है वो 1982 में, 1982 में एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट टोबैको प्लांट था। जो तंबाकू का पौधा है, तंबाकू की जो स्पीसीज है वो फर्स्ट genetically modified plant है। एग्जाम में क्वेश्चन आए, फर्स्ट genetically modified crop कौन सी है, तो tobacco. The first genetically modified crop approved for sale, market में सेल के लिए जिस क्रॉप को सबसे पहले अप्रूव किया गया था यूएसए में, वो 1994 में था और वो फ्लेवर सावर टोमेटो है। फ्लेवर सावर टोमेटो फर्स्ट ऐसी क्रॉप है जो मार्केट में सेल के लिए उसको अप्रूव किया गया था।
1995 में BT potato was approved by the US Environmental Protection Agency, making it the country's first pesticide producing crop. In 2000, vitamin A enriched golden rice was developed. हम सब लोग जानते हैं मार्केट में बहुत बड़ी अमाउंट में आ रहा है गोल्डन राइस। विटामिन ए की डेफिशिएंसी को पूरा करने वाला चावल है, तो इसको 2000 में हमने एग्रीकल्चर रूप से इसको अप्रूव कर दिया था, मान्यता दे दी थी और हर एक कंट्री में इसकी आज खेती की जा रही है। इसी तरह से BT cotton, BT brinjal, BT corn जैसी कई फसलें चर्चा में रहती है और उनकी, उनकी खेती भी, काफ़ी फसलों की खेती भी भारत में और विश्व स्तर पर की जा रही है। GM crops and food security, हमें क्यों ज़रूरत पड़ रही है कि हम इस तरह की फसलें बनाने लगे हैं? क्यों ज़रूरत है GM crops की? क्योंकि जो डे बाय डे जो वर्ल्ड हंगर है वो लगातार इंक्रीज हो जा रहा है, भुखमरी लगातार बढ़ रही है। इस कारण फूड प्रोडक्शन को बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। तो फूड प्रोडक्शन बढ़ाने के तरीके जो है हमारे पास है वो जेनेटिक इंजीनियरिंग बहुत अच्छा ऑप्शन है, जिसके माध्यम से हम बहुत कम समय में भी उत्पादन अधिक प्राप्त कर सकते हैं। ये जो फसलें जो है वो किसी तरह की सॉइल में ग्रो कर सकती है। ड्रॉट रेजिस्टेंस क्रॉप हमने बनाई है, जैसे आप लोग देख ही रहे हैं कि मारवाड़ में खजूर हो रहा है, हमारे यहाँ पे अनार हो रहे हैं। क्या कोई सोच सकता था कि इस रेगिस्तान में भी ये फसलें होगी, लेकिन हो रही है। तो इस तरह की हाइब्रिड और जेनेटिक इंजीनियरिंग फसलें हम बना चुके हैं जो ड्रॉट रेजिस्टेंस यानी कि सूखे क्षेत्रों में भी, कम पानी में भी आसानी से वृद्धि कर सकती है। डेवलप साल्ट टॉलरेंट, जो मिट्टी जो जिसमें साल्ट की मात्रा बहुत अधिक है, जहाँ नॉर्मल फसलें नहीं हो रही हैं, हमने तो साल्ट टॉलरेंस फसलें भी बना दी है जो इस तरह की मिट्टी में भी ग्रो कर सकती है। Modified make more efficient use to nitrogen and other nutrient. Nitrogen fixation, nitrogen की सॉइल में नॉर्मली कमी रहती है, वो उन क्षेत्रों में सॉइल में अधिक मात्रा में होती है जहाँ नाइट्रोजन फिक्सेशन करने वाले बैक्टीरिया मौजूद होते हैं। लेकिन बहुत जो नॉर्मली हम लोग देखते हैं कि हम एन पी के देते हैं, उनको आर्टिफिशियली रूप से नाइट्रोजन दी जाती है, तो ऐसी फसलें बना ली गई है जो अपने आप ही नाइट्रोजन फिक्सेशन करने में सक्षम होगी, उनमें नाइट्रोजन फिक्सेशन करने वाले जीनों को डाल दिया गया है। बहुत सारी एग्जाम्पल हम देख सकते हैं, राउंड अप रेडी क्रॉप्स है और बीटी कॉटन।
GM crop and food security की बात हम कर चुके हैं। एग्जाम्पल हम देख लेते हैं कुछ GM crops के कि कौन-कौन सी GM crops अब तक फेमस GM crops बना चुके हैं हम लोग, जैसे बीटी कॉटन जिसका नाम हम रोज़ सुनते आ रहे हैं, बैसिलस थुरिंजिएंसिस के बीटी जीन को निकाल कर कॉटन में डाला गया है और ये बॉल वर्म के प्रति रेजिस्टेंस है। इंडिया में पहली cultivated transgenic plant BT cotton ही है। गोल्डन राइस या BT rice, BT brinjal, Bangladesh में बीटी ब्रिंजल की खेती की जा रही है, लेकिन भारत में सुप्रीम कोर्ट ने इसकी खेती पर रोक लगा रखी है कि मानव जो आ, कई बार ऐसे ह्यूमन एथिक्स के जो विषय आ जाते हैं कि कहीं ये फसल मानव शरीर को नुकसान न पहुंचा दे, उसके शरीर में कितना नुकसान होगा। कई ऐसे आ, कई ऐसे एजेंसीज हैं, जीएमओ एंटी इन्वायरमेंटलिस्ट है, एजेंसीज हैं, लोग हैं जो इन क्रॉप्स का विरोध करते हुए आते हैं कि वो वो ये कह रहे हैं, उनका ये तर्क है कि ये फसलें इन्वायरमेंट के साथ साथ मानव स्वास्थ्य को भी नुकसान पहुंचाएगी। तो जो कंट्रोवर्सी होती है उस कंट्रोवर्सी के कारण बीटी ब्रिंजल की खेती भारत में भी नहीं की जा रही है। फ्लेवर्स अवर टमाटो 1994 में पहला ऐसा क्रॉप है जो इंट्रोड्यूस किया गया था सेल करने के पर्पज़ से। It is suppose to tastier, firmer and fresher than the average tomato. Average tomato की तुलना में इस टमाटो को लंबे समय तक फ्रेश रखा जा सकता है। BT corn, Roundup Ready crops. आज हम अपने इस क्लास में गोल्डन राइस की बात करेंगे। हम ट्रांसलेटिंग आप ये चार फसलें मेजर फोर क्रॉप्स जो हैं वो सिलेबस में है, जिसमें से फर्स्ट जो क्रॉप है वो है गोल्डन राइस। जो सुनहरा चावल मार्केट में हम लोग देख रहे हैं गोल्डन राइस, उसको कैसे बनाया गया है। फर्स्ट आइडिया डिस्कस किया था इन जो इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट में कॉन्फ्रेंस हुई थी फिलीपींस में 1984 में, वहाँ पर ये आइडियाज़ को डिस्कस किया गया था। उसके बाद 1984 में ये आइडिया डिस्कस किया और इस आइडिया को इम्प्लीमेंट किया गया था 1999 में, 1999 में इंगो पोट्रिकस द्वारा। इंगो पोट्रिकस जो गोल्डन राइस डेवलप करने वाले जो इंस्टीट्यूट है उनके हेड है और इनको ही श्रेय जाता है गोल्डन राइस बनाने का।
क्योंकि गोल्डन जो राइस होता है, नॉर्मली जो राइस होता है उसमें विटामिन की ए की कमी पाई जाती है। तो इसमें, इस राइस में जो नॉर्मल राइस है उसमें कैरोटीनॉइड्स बनाने वाले जीनों को डाला गया है। कैरोटीनॉइड्स विटामिन ए का प्रिकॉसर है, पूर्ववर्ती है। कैरोटीनॉइड से ही विटामिन ए का निर्माण होता है। 2000 की जो टाइम मैगजीन्स थी उसकी कवर स्टोरी थी the this rice could save a million kid a year, क्योंकि हम सब लोग जानते हैं विटामिन ए की डेफिशिएंसी से साल में कई हज़ार बच्चों की मौत हो जाती है। तो ये बहुत सारे बच्चों की लाइफ सेव करेगा, ऐसा टाइम मैगजीन का कवर पेज में था। ये जो कवर पेज आप देख रहे हैं टाइम मैगजीन का, बहुत फेमस मैगजीन है वर्ल्ड की, उसकी कवर स्टोरी ये थी। मई 2000 में एड्रियन डुबॉक ने जो कहा one month delay 50,000 blind children per month, लगभग 50,000 बच्चे जो है वो ब्लाइंड पैदा होते हैं विटामिन ए की कमी से, अंधापन आता है आंखों में, बच्चा उसे देख नहीं पाता है। जून ट्वेंटी नाइन टू थाउजेंड में USA special congressional forum can biotechnology solve world hunger invite invitation state. क्या आ, एक कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें क्या biotechnology वर्ल्ड में भूखमरी को सॉल्व कर सकता है? डेफिनेटली अगर सही तरीके से इन फसलों को डेवलप किया जाए तो ऐसा आने वाले समय में हो भी सकता है। चावल में क्यों विटामिन ए नहीं है? क्योंकि चावल में जो विटामिन ए की जो प्रॉब्लम है वो ये है, ये आइसोपेंटाइल डाइफॉस्फेट, आइसोपेंटाइल डाइफॉस्फेट से जिरनाइल जिरनाइल डाइफॉस्फेट बनता है, जो दो एंजाइम यहाँ पर फाइटो फाइ फाइटोइन सिंथेसिस, जिसमें फाइटोइन बनता है, फाइटोइन डी सैचुरेज, डी सैचुरेज जो होगा वो यहाँ जो राइस में है ये एंजाइम बहुत लैक होता है। सामान्य जो राइस होता है उसमें ये एंजाइम बहुत कम होता है और इसकी वजह से फाइटोइन की वजह से लाइकोपीन बनता है, लाइकोपीन से बीटा कैरोटीन बनता है। बीटा कैरोटीन, बीटा कैरोटीन जो होता है विटामिन ए का प्रिकॉसर है। और नॉर्मल जो होता है विटामिन ए डेफिशिएंसी राइस होता है, इसमें ये कैरोटीनॉइड मौजूद नहीं होता है। इस कैरोटीनॉइड के नहीं होने से सामान्य चावल में विटामिन ए नहीं बन पाता है। तो विटामिन ए के कारण हजारों लाखों बच्चे जो हर साल अंधेपन का शिकार होते हैं, इसके सेवन से, इसके खाने से उनमें इस कमी को रोका जा सकता है।
गोल्डन राइस को कैसे बनाया गया है? गोल्डन राइस टेक्नोलॉजी जो है वो सिंपल बीटा कैरोटीन सिंथेसिस के प्रोसीजर पर आधारित है और यहाँ पर जो हम लोग जो प्रमोटर लेंगे वो एंडोस्पर्म का प्रमोटर लेंगे। हम अलग-अलग आपको मैंने क्लास में बताया ना कि हम लोग जो जीन को डालेंगे तो हम एक प्रमोटर जो उन जीन को कंट्रोल करेगा, तो ये जीन हमें एंडोस्पर्म में एक्टिवेट करना है राइस के, तो एंडोस्पर्म प्रमोटर हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। एंडोस्पर्म प्रमोटर यूज़ करने के साथ साथ यहाँ पर दो तरह के जीन ज़रूरी है जो बीटा कैरोटीन पाथवे के लिए आवश्यक होते हैं। एक होता है पी एस वाई यानी फाइटोइन सिंथेसिस, इसको डैफोडिल से, डैफोडिल एक प्लांट है उससे इसको आइसोलेटेड किया गया है। दूसरा है कैरोटीन डीसैचुरेज और इसको सॉइल बैक्टीरिया इरविनिया यूरिडोवोरा से पृथक किया गया है। इन दोनों जीनों को हम लोग एंडोस्पर्म जो प्रमोटर है उस प्रमोटर की सहायता से राइस प्लांट में ट्रांसप्लांट करके गोल्डन राइस बनाएंगे। ये दोनों जीन जो है वो न्यूक्लियर जीनोम में हम इंसर्ट करते हैं और इसके लिए स्पेसिफिक एंडोस्पर्म स्पेसिफिक प्रमोटर हम लोग यहाँ पर काम में लेते हैं। So they are only expressed in endosperm. किसमें एक्सप्रेस होंगे? केवल और केवल ये जीन एंडोस्पर्म में ये जीन एक्सप्रेस होंगे। The exogenous ICY gene has transit peptide sequence attached, so it is a target the plastid where geranyl geranyl diphosphate formation occur, जिसके कारण इस जो है जीन के कारण geranyl di geranyl geranyl diphosphate बनना शुरू हो जाता है। एंड प्रोडक्ट जो पाथवे का होता है वो लाइकोपीन होता है। लाइकोपीन के कारण लाइकोपीन जो है वो एक्यूमुलेट होता है, जिसके कारण इसका रंग कैसा होना चाहिए था? रेड होना चाहिए था। लेकिन इसका चूंकि endogenous enzyme process the lycopene to beta carotene in the endosperm, चूँकि ये जो लाइकोपीन है ये लाइकोपीन किस में कन्वर्ट हो जाता है? बीटा कैरोटीन में। मतलब वैज्ञानिक ये कहना चाह रहे हैं कि एंडोस्पर्म में लाइकोपिन एक्यूमुलेट हो जाता है। अगर लाइकोपिन एक्यूमुलेट होता तो सीड का कलर कैसा होना चाहिए था? रेड होना चाहिए था। लेकिन लाइकोपिन जो है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है? बीटा कैरोटीन में। एंडोस्पर्म में ये कन्वर्ट किस में हो जाता है? बीटा कैरोटीन में। बीटा कैरोटीन में कन्वर्ट होने के कारण ये कलर देता है येलो कलर। तो जो येलो कलर आता है, गोल्डन कलर आता है, वो बीटा कैरोटीन के कारण आता है। इस कारण ही इस चावल को हम गोल्डन राइस कहते हैं।
जो ओरिजिनल गोल्डन राइस सबसे पहले जो गोल्डन राइस फर्स्ट बनाया गया था उसको नाम एच जी आर आई दिया गया था और ये ग्रीन हाउस कंडीशन में only 1.6 microgram per gram carotenoid produce कर रहा था। बहुत कम मात्रा में golden rice first carotenoid produce करने में सक्षम था। कैसे यह जीन को डाला गया है, या ये है आइसोपेंटाइल डाइफॉस्फेट, इस ये प्रोड्यूस करता है जिर्नाइल जिर्नाइल डाइफॉस्फेट। यहाँ पर हमने डैफोडिल से इस जीन को आइसोलेटेड किया है फायोटीन सिंथेसिस, और ये बनाता है फाइटोइन, फाइटोइन डीसैचुरेज। उसके बाद हमने बैक्टीरिया से कौन सा जीन आइसोलेटेड किया है, बैक्टीरिया से हमने यहाँ पर बीटा कैरोटीन डीसैचुरेज यहाँ पर जो है वो बनाता है lycopene. Lycopene beta cyclase enzyme की उपस्थिति में बीटा कैरोटीन बनाता है और बीटा कैरोटीन जो होगा वो प्रिकॉसर होता है विटामिन ए से, और इसकी वजह से क्या बनता है, गोल्डन राइस बनता है। तो हमने ये दोनों जीन जो हैं ये हमने किस में डाल दिए हैं, ये दोनों जीन हमने राइस में डालकर गोल्डन राइस बनाया है और इसका कलर येलोविश ऑरेंज होता है, जिसके कारण इसका नाम गोल्डन राइस रखा है। जैसे देखिए आप ऐसा, ये नॉर्मल राइस है, ये गोल्डन राइस है, तो येलोविश गोल्डन होने के कारण इसको क्या कहा गया है, गोल्डन राइस कहा गया है। क्योंकि गोल्डन राइस फर्स्ट जो बनाया था उस गोल्डन राइस फर्स्ट में कैरोटीन की मात्रा बहुत कम होने के कारण विटामिन ए बहुत कम बनता है। इस कारण 2005 में सिंजेंटा ने एक गोल्डन राइस की नई वैरायटी प्रोड्यूस की है जिसे गोल्डन राइस टू कहा जाता है। इसमें फाइटोइन सिंथेसिस जीन को मेज से लिया गया है और, और साथ में जो कैरोटीन डीसैचुरेज जीन है वो ओरिजिनल जीन था, वो गोल्डन राइस फर्स्ट का ही रखा गया, लेकिन फाइटोइन सिंथेसिस जीन जो है वो डैफोडिल की जगह यहाँ कहाँ से लिया गया है, मेज से लिया गया था। और यहाँ एंडोस्पर्म स्पेसिफिक प्रमोटर था जो mannose act as a selectable marker, यहाँ पर मैनोज एक सेलेक्टेबल मार्कर की तरह काम कर रहा है। गोल्डन राइस टू प्रोड्यूस ये 23 time more carotenoids than golden, ये 23% गुना ज़्यादा कैरोटीनॉइड प्रोड्यूस करता है गोल्डन राइस फर्स्ट की तुलना में। यहाँ पर जो प्रोडक्शन का रेट था up to 37 microgram पर ग्राम था। To receive the recommendation dietary allowance, it is estimated that the people who eat about 75 gram of golden rice per day.
In June 2005, research paper Bayer Peter Beyer received funding from the Bill and Melinda Gates Foundation to further improve golden rice by increasing the level of and bioavailability of provitamin A, vitamin E, iron and zinc and improve the protein protein quality. ठीक है, 2005 में फिर से एक प्रोजेक्ट अपनाया गया था जिसमें ये कहा गया कि विटामिन ए के साथ साथ राइस में विटामिन ई, आयरन, जिंक और प्रोटीन की अमाउंट को भी इंक्रीज़ किया जाएगा। इस तरह का प्रोजेक्ट भी चल रहा है जिसमें आने वाले टाइम में आप चावल में केवल विटामिन ए ही नहीं होगा, आप उसके साथ विटामिन ई, जिंक, जो एसेंशियल जो मिनरल्स हैं जिनकी कमी नॉर्मल बॉडी में होती है उनकी कमी को पूरा किया जा सकेगा। तो ये गोल्डन राइस है, इसको इंगो पोट्रिकस ने सबसे पहले बनाया था, जिसमें दो जीनों को हमने डाला है। एक इरविन बैक्टीरिया से जो कैरोटेनॉइड प्रोडक्शन का जीन है वो हमने बैक्टीरिया से आइसोलेटेड किया था गोल्डन राइस फर्स्ट में। एक डैफोडिल प्लांट से है उससे हमने जीन को आइसोलेटेड करके इसका एंडोस्पर्म स्पेसिफिक प्रमोटर में डाला है। ये दोनों जीन एंडोस्पर्म में प्रकट होते हैं तथा बीटा कैरोटीन का निर्माण करते हैं। बीटा कैरोटीन जो बनता है, ये बीटा कैरोटीन विटामिन ए का प्रिकॉसर होता है, ये विटामिन ए का निर्माण करता है। तो विटामिन ए की कमी को पूरा करने वाला ये राइस गोल्डन राइस के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इसका जो कलर होता है ग्रेन्स का ये येलोविश गोल्डन होता है, एकदम आ, आ, पीला सुनहरा कलर होने के कारण इसको गोल्डन राइस कहा गया है। अगले वीडियो में हम अगले फसल को डिस्कस करेंगे। अभी फ़िलहाल हम लोग इतना ही करते हैं, आप लोग ध्यान से इसको पढ़िए। वैसे हम क्लासरूम स्टडी में इसको पढ़ चुके हैं, फिर भी चूँकि हम ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर है तो हम थोड़ा रिवीजन कर लेते हैं। जो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, जो चीज़ें एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, तो उनको डिस्कस करना भी ज़रूरी है। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हम इन दिनों डिस्कस करेंगे, तो आप ध्यान से इन क्लासेस को देखिए और अपना टाइम बिना ख़राब किए आप रेगुलर पढ़ाई करते रहिएगा। Thank you.